प्रधानमंत्री योजना के नाम पर लोगों को ठगने के लिए बड़ा सिंडिकेट नेटवर्क को बक्सर पुलिस ने ध्वस्त किया है। धनबाद के Axis Bank के ब्रांच मैनेजर समेत छह को इटाढ़ी थाने की पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इसके पास से Axis Bank के खाता और विभिन्न कंपनियों के काफी संख्या में सिम कार्ड्स बरामद किए गए हैं, ए टी एम कार्ड्स बरामद हुए हैं। जानकारी के मुताबिक सिंडिकेट के लोग प्रधानमंत्री योजना के तहत खाते में दस हजार रुपए डालने की बात कहकर अलग से दो हजार की भी डिमांड करते थे। वो नया सिम भी लोगों से खरीदवा रहे थे और उस सिम को ग्राहक को नहीं दिया जाता था। इसकी जानकारी बक्सर सदर डी एस पी धीरज कुमार ने साझा की है।
देश में लगातार साइबर क्राइम के मामले, खास करके बैंक से फ्रॉडिज्म का मामला सामने आ रहा है। अभी बक्सर पुलिस ने एक बड़ा खुलासा किया है। इंटर स्टेट झारखंड के जो हैं साइबर ठग गिरोह के लोग, वो अलग अलग सिम कार्ड और बैंक के अलग अलग अकाउंट्स के पेपर के साथ करीब आधा दर्जन की संख्या में पकड़े गए। हमारे साथ हैं बक्सर के डी एस पी सर। दिखाना चाहेंगे सहयोगी को, कहेंगे कि जरा दिखाएं कि किस तरह से ये बड़ी संख्या में बैंक अकाउंट्स, पासबुक के साथ साथ अन्य जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पर बरामद हुए। हमारे साथ हैं बक्सर के डी एस पी सर। किस तरह का ये क्राइम चल रहा था?
मामला एक जो संगठित गिरोह का प्रतीत होता है, जिसमें कुछ बैंक के स्टाफ शामिल हैं, कुछ लोकल हैं। उनके द्वारा लोगों को ये झांसा देकर कि आप बैंक अकाउंट खुलवाइए, आपके खाते में दस हज़ार रुपया आएगा। बैंक अकाउंट खुलवाया जा रहा था और बैंक अकाउंट के साथ साथ उनका नया सिम, उनके नाम से नया सिम कार्ड एक्टिवेट किया जा रहा था और वो सिम कार्ड वो स्वयं रख रहे थे, वो लोगों को भी नहीं दे रहे थे। जब इनसे आगे पूछताछ किया गया तो इनके द्वारा कोई भी संतोषजनक जवाब नहीं दिया गया। जो भी बैंक कर्मी थे वो बक्सर के नहीं थे, वो बिहार के भी नहीं थे, वो झारखंड धनबाद के रहने वाले बताएं, वहीं के शाखा के कार्यरत थे। जब उनसे ये पूछा जाएगा गया कि इतनी दूर आप आके बैंक अकाउंट क्यों खोल रहे हैं, उनके द्वारा कोई इस इसमें संतोषजनक जवाब नहीं दिया गया है। हमारे हम लोगों के पास एक डायरी भी लगी है हाथ, जिसमें पैसे का लेन देन हुआ है, उसका प्रमाण है कि कितना पैसा किसको मिलना है खाता खुलवाने पे और कितना खाता प्रतिदिन खुला है। इसमें अभी Axis Bank के और बंधन बैंक के लोगों की नाम आ रही है स्टाफ।
करीब आधा दर्जन साइबर ठग अपराधियों को बैंक के पेपर्स, बैंक के अकाउंट्स और सिम कार्ड के साथ गिरफ्तार किया गया है। अनुसंधान अभी जारी है। देखने वाली बातें होंगी कि किस तरह का सिंडिकेट काम करता था। बक्सर पुलिस आने वाले समय में करेगी खुलासा। बबलू उपाध्याय, kashish news, Buxar, Bihar.